हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Player में। तो दोस्तों, आज हम देखेंगे बिहार पुलिस के छात्रों के लिए कड़वा सच, जिनका एग्ज़ाम 21/03/2021 को है। दोस्तों, इस वीडियो को लाने का मेरा उद्देश्य आपको बिहार पुलिस में चल रहे गड़बड़ी के केंद्रीय सिपाही चयन पार्षद बोर्ड बोर्ड के द्वारा जो बिहार पुलिस का एग्ज़ाम कराया जाता है उसके बारे में कुछ जानकारी बता देता हूँ, जो कि बिहार पुलिस का ये जॉब नहीं है, जॉब नहीं है, ये ये एक ये एक व्यापार बन चुका है। बिहार पुलिस व्यापार बन चुका है दोस्तों। ये जॉब नहीं दे रहा है, ये एक व्यापार कर रहा है, जिसके लिए हर साल आठ हज़ार दस हज़ार पोस्ट पर फॉर्म के लिए आवेदन करने के लिए भेजता है और लाखों अभ्यर्थियों से आवेदन के नाम पर मोटी रकम वसूल के और अपना और और, और अपना स्थिति को मजबूत करता है बोर्ड। तो चलिए देखते हैं आज क्या है सच्चाई बिहार पुलिस के परीक्षा के पीछे। तो दोस्तों ये बारह तो दोस्तों ये है बारह लाख आवेदन, लगभग हर साल बारह लाख आवेदन आता है। Unreserved, OBC, EWS, SC, ST ये सब को बारे में, ये सब के बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ कि बिहार पुलिस का जॉब नहीं, ये एक व्यापार है। तो चलिए देखते हैं कि ये व्यापार कैसे है। तो दोस्तों 2019 में जो आया था वैकेंसी, वो आया था ग्यारह हज़ार आठ सौ पोस्ट पे, और 2020 में आया है पच, लगभग पचासी सौ पोस्ट पे। यहाँ पर हर साल 12 लाख आवेदन जाता है। बिहार पुलिस में 12 लाख अभ्यर्थी आवेदन हर साल करते हैं और 12 लाख में 8 लाख जो आवेदन लगभग वो अनरिजर्व, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस ये सब मिलाकर जिससे 450 रुपये आवेदन फी लिया जाता है। और 8 लाख अभ्यर्थी 450 फी करके फी करके अगर आवेदन फी भरता है तो 36 करोड़ रुपए होता है, 36 करोड़ रुपए। उसके बाद 4 लाख अभ्यर्थी एससी और एसटी मिला के फॉर्म भरते हैं तो उससे 112 रुपये लिया जाता है, जिससे आवेदन शुल्क 4 करोड़ 48 लाख रुपए। और कुल unreserved, OBC, EWS, SC, ST मिला के कुल कुल जो राशि होता है वो 40 करोड़ 48 लाख रुपया के लगभग होता है दोस्तों। तो ये हुआ उन उनकी आवेदन से आवेदन से इनकम, ये हुआ उनके आवेदन से इनकम। अब देखते हैं कि उनको एग्ज़ाम कराने का कितना खर्च लगता है। तो इसमें चालीस करोड़ रुपए जो है, चालीस करोड़ अड़तालीस लाख रुपए, तो इसमें बोर्ड को दो से ढाई करोड़ रुपए पूरे बिहार में एग्ज़ाम कराने का खर्च आता है। दो से ढाई करोड़, दो करोड़ से ढाई करोड़ रुपया होता है एग्ज़ाम कराने का खर्च पूरे। और उसको जो अड़तीस लाख रुप, अड़तीस करोड़ जो है, अड़तीस करोड़, अड़तीस करोड़ रुपए वो बोर्ड, बोर्ड के झोली में जाता है। उसके बाद, उसके बाद ये तो हुआ आवेदन और एग्ज़ाम कराने का खर्च। और जब आवेदन हो जाता है और एग्ज़ाम होता है तो उसमें क्वेश्चन इतना टफ सेट किया जाता है, इतना टफ कि पढ़ने वाले एक भी स्टूडेंट से एग्ज़ाम नहीं निकलता है। पढ़ने वाले एक भी स्टूडेंट का क्वेश्चन नहीं बनता है। पढ़ने वाले स्टूडेंट से मात्र 25 से 30 क्वेश्चन ही बन पाता है। 25 से 30 क्वेश्चन पढ़ने वाले स्टूडेंट से 25 से 30 क्वेश्चन भी नहीं बनता है। हम भी एग्ज़ाम दिए हैं बिहार पुलिस का, हमसे भी मात्र 25 क्वेश्चन बना। इतना टफ क्वेश्चन था कि क्या बोले, 25 से 30 क्वेश्चन बनाने में हालत ख़राब हो जाता है। बिहार पुलिस का क्वेश्चन इतना टफ रहता है, यूपीएससी से भी टफ रहता है। उसके बाद ये तो हुआ क्वेश्चन की टॉप, क्वेश्चन जो टफ रहता है ये। उसके बाद टफ क्वेश्चन में भी पेपर आउट हो जाता है, पेपर आउट, पेपर आउट। अब पेपर आउट हो गया तो पेपर आउट कराने का भी उसको इनकम होता है कुछ। मान लीजिए कि हर एक अभ्यर्थी से पेपर आउट कराने का एक से दो लाख तक में होता है, एक से दो लाख में। तो मान लीजिए कि दस हज़ार पोस्ट है, दस हज़ार पोस्ट है, दस हज़ार पोस्ट है और मान लीजिए कि डेढ़ लाख करके लिया, दस हज़ार पोस्ट और डेढ़ लाख करके, तो ये भी इसको लगभग में करोड़ों में हो गया। ये तो आवेदन से इतना हुआ, लेकिन ये दस हज़ार पोस्ट में पाँच हज़ार अभ्यर्थी को सिलेक्ट करना है। अब ये दस हज़ार में पाँच हज़ार अभ्यर्थी से अगर डेढ़ लाख करके वो क्वेश्चन आउट कराने का लेगा तो सोचिए कि बोर्ड के पास कितना पैसा जाएगा। तो ये है बिहार पुलिस, जॉब नहीं है, यह एक बोर्ड द्वारा ये एक पेशा है जो कि हर साल थोड़ा थोड़ा पोस्ट करके निकाला जाता है और बोर्ड की अच्छी खासी कमाई हो जाती है। इसलिए क्वेश्चन अगर क्वेश्चन अगर आउट भी होता है तो बोर्ड तो बोर्ड मानने के लिए तैयार नहीं होता है। वो कहता है शांतिपूर्ण शांतिपूर्ण एग्ज़ाम हुआ, शांतिपूर्ण। लेकिन यहाँ तो हम देखे हैं कि अभ्यर्थी जो था क्वेश्चन का आंसर शीट लेकर के एग्ज़ाम हॉल में एग्ज़ाम देने गए थे। उस टाइम तो दिमाग ख़राब हो रहा था, देखिए क्या एग्ज़ाम हो रहा है। क्वेश्चन का सील भी नहीं टूटा एग्ज़ाम हॉल में और अभ्यर्थी के क्वेश्चन का आंसर है उसके पास, वो गया और छाप के चल आया। पढ़ने वाले विद्यार्थी तो उसमें बेचारे पढ़ने वाले विद्यार्थी तो गए काम से, और जो नहीं पढ़ने वाले है उसका एग्ज़ाम निकल जाता है। तो ये है बिहार पुलिस की सच्चाई। तो ये है बिहार पुलिस की सच्चाई। अगर आप पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं तो मैं तो यही कहूँगा कि आपका एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा बिहार पुलिस का। एक तो क्वेश्चन टफ रहता है और उसके बाद क्वेश्चन आउट, और फिर भी कटअप जाता है पचहत्तर, अस्सी, पचासी, इतना कटअप। उतना हार्ड क्वेश्चन होने के बाद मात्र बीस से तीस क्वेश्चन बनने के बाद बनने के बाद भी कटअप जाता है अस्सी से पचासी। इसका कारण क्या है भाई? क्वेश्चन तो टफ है, क्वेश्चन तो बहुत टफ है, लेकिन कटअप गया अस्सी से पचासी, तो इसमें तो पेपर लीक हुआ तब ना उतना कटअप गया। मैं तो ये कहूँगा कि अगर कोई अगर जो क्वेश्चन सेट करता है उससे भी नहीं बनेगा क्वेश्चन, वो तो किताब में से सेट कर देता होगा, लेकिन अगर उससे भी बनवाएगा तो क्वेश्चन नहीं बनेगा। जो जो सी एस जो सी एस बी सी में जो होंगे अध्यक्ष एग्जाम कराने वाले, उससे भी नहीं बनेगा उसका क्वेश्चन। इतना टफ आता है बिहार पुलिस का क्वेश्चन, नाम मत लीजिए, बहुत टफ आता है बिहार पुलिस का क्वेश्चन। पुलिस का क्वेश्चन हल्का रहता है, हल्का उल्का नहीं रहता है, बहुत टफ रहता है दोस्तों। तो ये हम कहना ये हम कहना चाहते हैं कि सी एस बी सी इस पर ध्यान दे और और जॉब के नाम पर व्यापार न करे और अब और पढ़ने वाले विद्यार्थियों के साथ खिलवाड़ न करे। कृपया इस वीडियो को जितना जितना से जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो शेयर कीजिएगा दोस्तों। ये सब आपके लिए ही वीडियो लाना पड़ा, तो तो ये वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों, शेयर कीजिएगा, जितना से जितना ज़्यादा हो शेयर कीजिएगा, ताकि ताकि ऐसे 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 बोर्ड ऐसे भर्ती कराने वाले बोर्ड के के पास ये संदेश जाए और एग्ज़ाम अच्छे से कराए, ताकि पढ़ने वाले विद्यार्थी का सिलेक्शन हो। और जो जो चोर है, जो चोर जो सिपाही बनने जा रहा है, वो क्या वो क्या करेगा देश की सेवा? चोर कहूँ देश की सेवा करता है? सिपाही ही अगर चोर होगा, देश का सिपाही ही अगर चोर होगा, तो क्या देश की रक्षा हो पाएगा? कभी नहीं। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और और चोरी चोरी करने और कराने वाले और कराने कराने वाले को भी, को के ऊपर भी भी ध्यान दीजिए, तब होगा तब होगा कदाचार मुक्त परीक्षा, नहीं तो ऐसा नहीं होने वाला है। क्वेश्चन आउट करवा देता है और बोर्ड कहता है नहीं एग्जाम हुआ एकदम शांतिपूर्ण एग्जाम हुआ, जना लगता है कि जो कोई चोरी उरी होबे नहीं किया है। एग्जाम शुरू होने से आधा घंटा पहले बिहार पुलिस का क्वेश्चन का आंसर शीट आ जाता है सबके पास और सब मस्ती में लेके जाते हैं और बना के आते हैं और कहते हैं लड़ गया, जो दिया वो आ गया क्वेश्चन। ये हुआ बिहार पुलिस का एग्ज़ाम दोस्तों। तो दोस्तों यही कहने के लिए हम इस वीडियो को बनाए हैं। तो वीडियो को अच्छा लगे तो शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।